Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके Ctet के एग्जाम में और Tet के एग्जाम में आ सकते हैं। इंपॉर्टेंट आपके लिए बहुत ही हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। अगर आपने थ्योरेटिकल पोर्शन नहीं देखा है वातावरण और वंशानुक्रम का, तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा, आप उनको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप थ्योरी पढ़ लेंगे अच्छे से तो जो आपका ऑब्जेक्टिव पोर्शन है वो आपको आसानी से याद होगा और पता हो जाएगा। तो शुरू करते हैं आज के प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, प्रकृति पोषण विवाद में प्रकृति से क्या अभिप्राय है? प्रकृति क्या होती है? जैविकी विशिष्टताएं या वंशानुक्रम सूचनाएं, एक व्यक्ति की मूल वृत्ति, भौतिक और सामाजिक संसार की जटिल शक्तियां या हमारे आसपास का वातावरण। देखिए, प्रकृति पोषण विवाद में प्रकृति जो होती है वो होती है आपकी जैविकी विशिष्टताएं या वंशानुक्रम सूचनाएं। ठीक है, पोषण जो होता है वो होता है वातावरण आपका। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो प्रकृति पोषण विवाद में प्रकृति जो होती है वो जैविकी विशेषताएं या कह सकते हैं वंशानुक्रम सूचनाएं होती हैं। पोषण जो होता है आपका वो होता है आसपास का वातावरण। तो आपका पहला ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, Aanuvanshikta को किस प्रकार की सामाजिक संरचना माना जाता है? स्थिर, गौण, गत्यात्मक या प्राथमिक। देखिए, जो Aanuvanshikta है वो स्थिर सामाजिक संरचना होती है। आपका पहला ऑप्शन इसमें सही होगा। ठीक है, जो Aanuvanshikta है वो परिवर्तित नहीं होती है, इसीलिए Aanuvanshikta को स्थिर सामाजिक संरचना माना जाता है। पहला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सत्य है? Aanuvanshikta आनुवंशिक बनावट व्यक्ति की परिवेश की गुणवत्ता प्रति प्रत्युत्तरात्मक को प्रभावित करती है। गोद लिए गए बच्चों का वही बुद्धिलब्धांक होता है जो गोद लिए गए उनके सहोदर भाई बहनों का होता है। अनुभव मस्तिष्क को प्रभावित नहीं करता है। विद्यालयीकरण का बुद्धि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो आपका पहला ऑप्शन जो है आनुवंशिक बनावट व्यक्ति की परिवेश की गुणवत्ता प्रति प्रत्युत्तरात्मक को प्रभावित करती है, ये सही होगा। बाकी गोद लिए गए बच्चों का वही बुद्धिलब्धांक होता है जो गोद लिए गए उनके सहोदर भाइयों का, ये नहीं होता है, क्योंकि हर बच्चे का बुद्धिलब्धांक आईक्यू अलग अलग होता है। ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन आपका गलत है। अनुभव मस्तिष्क के विकास को प्रभावित नहीं करता है, बिल्कुल प्रभावित करता है, तो ये भी नहीं है, मतलब ये ऑप्शन गलत है आपका। पहला ऑप्शन सही है। चौथा ऑप्शन देख लेते हैं, विद्यालयीकरण का बुद्धि पर प्रभाव नहीं पड़ता है, पड़ता है, तो आपका पहला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, बाकी सभी ऑप्शन गलत हैं।
अगला प्रश्न है, सामान्य, सामान्यतया देखा जाता है कि बच्चा थोड़े बहुत मायने में अपने माँ बाप से भिन्न होता है, इसे किसके आनुवंशिकी नियम के जरिए विश्लेषित किया जा सकता है? समानता का नियम, विभेद नियम, अवनत का नियम, कीटाणु के जनन द्रव्य सिद्धांत द्वारा। तो मतलब बच्चे जो होते हैं वो अपने माँ बाप से थोड़े भिन्न होते हैं, तो ये कौन सा नियम बताएगा? ये बताएगा विभेद का नियम, ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, लड़का पैदा होने के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम, क्रोमोसोम कौन है? यानी लड़का पैदा के लिए, पैदा होने के लिए कौन सा गुणसूत्र उत्तरदायी है? तो एक्स एक्स होता है, एक्स एक्स होता है आपका लड़का पैदा होने के लिए, तो आपका बी ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक पर्यावरण में सम्मिलित होते हैं जैव अजैव, वंशानुक्रम, परिवार, पशु। तो प्राकृतिक पर्यावरण में जैव अजैव, जैव अजैव जो होते हैं वो सम्मिलित होते हैं। आपका पहला ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। यानी जैव और अजैव कारक जो है प्राकृतिक पर्यावरण में सम्मिलित होते हैं, ठीक है। जैव वो होते हैं जो जीवित होते हैं, अजैव वो होते हैं तो जो जीवित नहीं होते हैं, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला है, लिंग का निर्धारण किसके द्वारा होता है? माता पिता द्वारा, माता द्वारा, पिता द्वारा, इनमें से किसी के द्वारा नहीं। तो लिंग का निर्धारण जो है वो पिता द्वारा होता है, क्योंकि पिता में जो गुणसूत्र होता है वो एक्स वाई होता है, ठीक है, और माता में एक्स एक्स होता है, ठीक है। तो ये जो वाई गुणसूत्र है वो लिंग का निर्धारण करता है, क्योंकि जब एक्स वाई गुणसूत्र मिलते हैं तो क्या बनता है? तो बनता है बेबी बॉय, यानी जो बच्चा पैदा होगा वो लड़का होगा। लेकिन जब एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं तब क्या होगा? तो बनेगा बेबी गर्ल, यानी लड़की। तो लिंग का निर्धारण जो है पिता द्वारा होता है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका सही होगा। वातावरण को एक सामाजिक संरचना माना जाता है, प्राथमिक, स्थायी, द्वितीय, गतिक। तो वातावरण जो है एक गतिक संरचना है, यानी ये चेंज हो जाती है, इसीलिए आपका डी ऑप्शन सही होगा। वातावरण जो है वो सामाजिक संरचना कैसी है? गतिक है, लेकिन जो अंशा वंशानुक्रम है वो कैसी है आपकी? वो है आपकी स्थायी, ठीक है। तो वातावरण जो है आपका गतिक होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके अतिरिक्त वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं? शारीरिक गठन, शिक्षा की गुणवत्ता, पौष्टिकता की गुणवत्ता, संस्कृति। तो निम्नलिखित में से शारीरिक गठन के अतिरिक्त वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं। तो वातावरण में कौन कौन से आते हैं? सामाजिक कारक कौन कौन से होते हैं? शिक्षा की गुणवत्ता, पौष्टिकता की गुणवत्ता, संस्कृति, ठीक है। तो शारीरिक गठन के अतिरिक्त जो है वातावरणीय कारक जो है वो आकार देते हैं, यानी आपका पहला ऑप्शन जो है इसमें सही होगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अनुवांशिक निम्नलिखित Aanuvanshikta संबंधी कारक हैं। समकक्ष व्यक्तियों के समूह के प्रति अभिवृद्धि, चिंतन पैटर्न, आंखों का रंग, सामाजिक गतिविधियों में भागीदारिता। तो आंखों का रंग जो है वो Aanuvanshikta संबंधी कारक है। आंखों का रंग जो है ये आपका फिनोटाइप, मैंने बताया था जीन्स के दो समूह होते हैं, एक होता है जीनोटाइप, एक होता है फिनोटाइप। तो आंखों का रंग जो है वो आपका होगा फिनोटाइप, क्योंकि फिनोटाइप के अंतर्गत ऐसे अनुवांशिक गुण आते हैं जो प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देते हैं। ठीक है, तो आपका सी ऑप्शन इसमें सही होगा। और जीनोटाइप में ऐसे गुण आते हैं आनुवांशिक गुण जो नहीं दिखाई देते हैं, जैसे आपके अंदर छिपी हुई कोई प्रतिभा। ठीक है, तो आपका सी ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, वंशानुक्रम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? वंशानुक्रम बालक का लिंग निर्धारण करता है, बिल्कुल सही है। वह शारीरिक गठन में महत्वपूर्ण योगदान देता है, बिल्कुल सही है। वह जुड़वा बालकों के जन्म में योगदान देता है, बिल्कुल सही है। यानी आपके तीन ऑप्शन सही हो गए हैं, ये वंशानुक्रम के लिए सही कथन है। चौथा जो आपका ऑप्शन है इसमें रुचि, अवृत्ति, पसंद नापसंद और मस्तिष्क की संवेदनात्मक भावनाएं समावेशित होती हैं, ये नहीं होता है। ठीक है, डी ऑप्शन आपका सही होगा प्रश्न के अनुसार। अगला प्रश्न है, वंशानुक्रम तथा वातावरण के संबंध का व्यक्ति की वृद्धि पर प्रभाव निम्नलिखित में से किसके अनुसार होता है? वंशानुक्रम व्यक्ति को प्रभावित करता है, बिल्कुल सही है, लेकिन प्रश्न के अनुसार क्या होना चाहिए? वातावरण व्यक्ति को प्रभावित करता है, ये भी प्रभावित करता है। वातावरण प्लस वंशानुक्रम प्लस वातावरण व्यक्ति को प्रभावित करता है। वास वंशानुक्रम गुणनफल वातावरण व्यक्ति को प्रभावित करता है। देखिए जो मनुष्य का विकास होता है वो वंशानुक्रम और वातावरण का गुणनफल होता है। तो आपका जो ऑप्शन है वो डी सही होगा। वंशानुक्रम और वातावरण का गुणनफल व्यक्ति को प्रभावित करता है, यानी दोनों जो है, दोनों का गुणनफल जो है वो प्रभावित करता है। ठीक है, आपका डी ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? तो वंशक्रम तथा वातावरण का। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है ये। अगला है, व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की भूमिका कैसी होती है? महत्वपूर्ण भूमिका होती है। भाई व्यक्तित्व एवं वंशानुक्रम, व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की काफी ज्यादा भागीदारी होती है, इसीलिए महत्वपूर्ण भूमिका होती है वंशानुक्रम की। आपका बी ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। तो अगला प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास में वंशक्रम निर्धारित करता है। मस्तिष्क जैसी शारीरिक संरचना के मूलभूत स्वभाव को, शारीरिक संरचना के विकास को, सहज प्रतिवर्ती क्रियाओं के अस्तित्व को, या इनमें से सभी। तो वंशक्रम जो है ये मस्तिष्क जैसी शारीरिक संरचना के मूलभूत स्वभाव को निर्धारित करता है। आपका पहला ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक पर्यावरण में सम्मिलित होते हैं वंशानुक्रम, जैव अजैव कारक, परिवार, पशु। तो अभी बात हो चुकी है कि प्राकृतिक पर्यावरण में जो है जैव अजैव कारक सम्मिलित होते हैं। बी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला है मुख्यतः आनुवंशिकी द्वारा निर्धारित विकास प्रक्रिया है, परिपक्वता, अधिगम, सामाजिकरण या इनमें से कोई नहीं। तो मुख्यतः आनुवंशिकी द्वारा निर्धारित विकास की प्रक्रिया है परिपक्वता। ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही होगा। तो प्रश्न है, बच्चे के विकास में Aanuvanshikta और वातावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Aanuvanshikta और वातावरण दोनों बच्चे के विकास में 50-50% योगदान रखते हैं। समवयस्कों और पितृक का सापेक्ष योगदान योगात्मक नहीं होता है। Aanuvanshikta और वातावरण एक साथ परिचालित नहीं होते हैं। सहम रुझान वातावरण से संबंधित है, जबकि वास्तविक विकास के लिए Aanuvanshikta जरूरी है। तो कौन सा कथन आपका सही है? बी ऑप्शन जो आपका सही है। समवयस्कों और जीन्स का सापेक्ष योगदान योगात्मक नहीं होता है, ये होता है गुणात्मक। ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही होगा। बाकी आपके सभी ऑप्शन जो है वो गलत हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मानवीय विकास भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन समुचित है? विकास के विभिन्न क्षेत्रों में Aanuvanshikta एवं परिवेश का सापेक्षिक प्रभाव परिवर्तनशील है। भारत सरकार विभेदात्मक क्षतिपूर क्षतिपूरकता संबंधी नीति मानवीय विकास क्षेत्र में प्रकृति की भूमिका पर आधारित है। परिवेश की भूमिका लगभग स्थिर सी रहती है, जबकि आनुवंशिकी का प्रभाव परिवर्तित हो सकता है। व्यवहारवाद के सिद्धांत प्रायः मानवीय विकास में प्रकृति की भूमिका पर आधारित होते हैं। तो मानवीय विकास की भूमिका के संदर्भ में सबसे सही कथन कौन सा है? आपका पहला होगा, विकास के विभिन्न क्षेत्रों में Aanuvanshikta और एवं परिवेश की परिवेश का सापेक्षिक प्रभाव परिवर्तनशील है। ठीक है, बाकी जो भी ऑप्शन है आपके गलत होंगे। अगला है, बच्चे के व्यवहार को समझने के लिए विद्यार्थियों के घर के वातावरण का महत्वपूर्ण स्थान है तथा इससे प्राप्त सूचनाओं को प्रभावशाली शिक्षा शास्त्र के निर्माण से जोड़ा जा सकता है। यह तथ्य अधिगम के किस सिद्धांत से संबंध रखता है? रचनावाद से, सामाजिक रचनावादी से, व्यवहारवादी से, पारिस्थितिकी से। तो ये संबंध रखता है पारिस्थितिकी से। ठीक है, डी ऑप्शन आपका सही होगा। तो इस प्रकार से आज के हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहीं पर समाप्त होते हैं। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ कल। Thank you friends.